So hey guys, how are you all, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है उज्ज्वल और आज स्टार्ट कर रहे हैं हम अपना chemistry class9 का chapter नंबर 2। अगर आप, अगर हम science की बात करें तो हम ऑलरेडी 3 chapter कर चुके हैं, 2 फिजिक्स में और एक केमिस्ट्री में। कौन-कौन से कर चुके हैं? एक कर चुके हैं हम अपना मोशन, याद हो तो फिजिक्स में मोशन हम कर चुके हैं। मोशन के बाद हमने किया था अपना matter, ठीक है, केमिस्ट्री का हमने किया था matter, ठीक है, matter पढ़ा था। उसके बाद हमने पढ़ा था force and laws of motion. तो 3 chapter हम कर चुके हैं, नहीं देखे हैं तो वो जाके देख लेना। अब कर रहे हैं हम अपना chapter नंबर 2 केमिस्ट्री का, और और ये science के हिसाब से भी आपका chapter नंबर 2 ही है। और chapter का नाम है is matter around us pure. क्या जो matter हमारे आसपास है वो pure है या नहीं है? Is matter around us pure, ठीक है। अगर वो pure नहीं है तो हम उसे किस तरह pure कर सकते हैं। आज के chapter में, अभी इस chapter में हमें बहुत कुछ पढ़ना है, ठीक है। ये chapter मैं पहले बता दूं छोटा नहीं है, ठीक है। इस chapter में हम काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ेंगे, matter के बारे में पढ़ेंगे कि matter किस किस फॉर्म में हमें मिलता है, क्या वो pure मिलता है या वो impure मिलता है। अगर वो pure है तो वो क्या-क्या हो सकता है वो पढ़ेंगे। एलिमेंट हो सकता है, कंपाउंड हो सकता है। अगर वो pure है तो वो mixture होगा, उसके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे कैसे mixture हो सकते हैं। चलो जो pure है वो तो ठीक है, अब जो impure है उसे pure भी तो करना चाहिए ना, तो उसे pure करने के तरीके भी पढ़ेंगे। तो chapter बड़ा है, बने रहो इस chapter में मेरे साथ, ठीक है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लो, क्योंकि chapter से रिलेटेड, class 9 से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस इस पे आने वाली हैं। और क्लास 10th के स्टूडेंट्स को मैं बता दूं, बहुत जल्दी क्लास 10th शुरू, शुरू कर रहा हूं मैं, बहुत जल्दी से मैं अपना क्लास 9th ख़त्म करने वाला हूं, ठीक है। मुझे कुछ समय दो और क्लास 10th बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी। So guys, is matter around us pure में स्टार्ट करते हैं। इस chapter में मैंने कहा है कि chapter का जब आप नाम पढ़ते हो तो उसमें ढूंढो क्या जो chapter का नाम है वो उसके बारे में हमें पता, पता है, नहीं पता है तो क्या उस chapter के उस नाम से हमें कुछ ढूंढना है। देखो पूरे नाम में is matter around us pure में सिर्फ एक ऐसा शब्द है matter, जो हमें पता होना चाहिए। क्या हमें matter पता है? अगर आपने फर्स्ट chapter नहीं देखा है तो मैं आपको बता दूं, matter के बारे में हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है फर्स्ट chapter में। Matter पढ़ लिया, matter की स्टेट्स पढ़ ली, matter किस किस स्टेट्स में मिलता है, matter को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कन्वर्ट करना पढ़ लिया। तो हमने matter के बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया है। फर्स्ट chapter पूरा matter के ऊपर था, ठीक है। तो matter आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपको सेकंड chapter पता करना है। अब बात करते हैं क्या वो matter हमारे आसपास जो है वो pure है उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ मैंने पहली लाइन में क्लियर कर दिया है, we have already discuss a lot about matter in the first chapter, ठीक है। Now all the matter around us is not pure. यहाँ मैं पहली लाइन में क्लियर कर रहा हूँ, all the matter around us not pure. अगर मैं एक एग्जांपल दूँ, सॉइल क्या वो pure है? नहीं pure है, वो बहुत सारी चीज़ों से मिलके बनी हुई है, बहुत गंदगियाँ हैं सॉइल में, तो वो pure नहीं है, वो pure matter नहीं है हमारा। लेकिन शुगर अगर मैं कहूँ तो वो बिल्कुल pure है, शुगर जो है वो हमारी बिल्कुल pure है। तो जो हमारा matter है वो सारा का सारा जो हमारा matter है वो pure नहीं है। Matter जो है हमें दो स्टेट्स में मिल सकता है, दो टाइप्स में मिल सकता है। स्टेट तो अलग बात थी, दो टाइप में मिल सकता है। एक है हमारा pure substance, एक है हमारा mixture. और मैं पहले बता दूं, ये जो हमारा आज का लेक्चर है ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, ठीक है। इस लेक्चर में हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें ना मिले, क्योंकि ये Introduction है उन बच्चों के लिए जिन्होंने अब तक ये chapter कहीं भी नहीं पढ़ा है। जिन बच्चों ने chapter कहीं ना कहीं पढ़ लिया है वो इस वीडियो को स्किप करके दूसरी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और वो बहुत जल्दी हमारे चैनल पर आ जाएगी, ठीक है। तो pure substance होता है एक, एक होता है हमारा mixture. तो matter जो है वो हमें दो टाइप्स में मिल सकता है, pure substance और mixture. अभी pure substance क्या होता है? Pure substance is one which can which is made up of only one kind of particles. Pure substance वो है जो केवल और केवल एक तरह के, के पार्टिकल से मिलके बना है, एक तरह के, के पार्टिकल से मिलके बना है। अगर मैं आसान भाषा में कहूँ तो एक पार्टिकल अपने जैसे दूसरे पार्टिकल से मिला है और दू, दूसरा पार्टिकल तीसरे से, तीसरा चौथे से, चौथा पांचवे से, ऐसे करके केवल और केवल एक तरह के, के पार्टिकल्स आके मिलते गए, मिलते गए, मिलते गए, मिलते गए, और अगर वो मिल जाएंगे तो वो क्या बन जाएंगे? Pure substance बन जाएंगे, ठीक है। जैसे अब वो पार्टिकल्स क्या क्या हो सकते हैं? वो पार्टिकल्स या तो एटम हो सकते हैं या मॉलिक्यूल हो सकते हैं। वो पार्टिकल या तो एटम हो सकते हैं या मॉलिक्यूल हो सकते हैं। अगर मैं एग्जांपल दूं हाइड्रोजन गैस, अगर मैं आपसे कहूं मेरे पास हाइड्रोजन गैस है, तो हाइड्रोजन गैस कैसी है? वो मेरी pure है। हाइड्रोजन जो है मेरी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो है वो is made up of only one kind of particle. जो हाइड्रोजन है वो केवल और केवल एक ही पार्टिकल से मिलके बना है और वो है हाइड्रोजन के एटम्स। अब मैं एक एटम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं एक पार्टिकल। अब वो एक पार्टिकल बहुत सारे हो सकते हैं, एक पार्टिकल बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन होंगे सिर्फ एक तरीके की। एक जो वो एटम है हमारा वो अपने जैसे सिमिलर दूसरे एटम के साथ आके मिलेगा, तब वो क्या होगा? बिल्कुल pure जो है हमारा हाइड्रोजन फॉर्म होगा। ये तो बात हुई हाइड्रोजन की। अगर मैं बात करूं पानी की, तो पानी जो है वो, वो भी pure होता है। तो वाटर जो हमारा H2 होता है is made up of only one kind of particle, that is water molecule. तो जो हमारा पानी है वो वाटर मॉलिक्यूल से मिलके बना है, जो हमारा हाइड्रोजन है वो हाइड्रोजन एटम्स से मिलके बना है। अब ये एटम्स और मॉलिक्यूल क्या होते हैं भैया? देखो एट्थ क्लास में आप एटम्स और मॉलिक्यूल के बारे में कुछ बेसिक बेसिक ज़रूर पढ़ के आए होंगे। वैसे तो यार ये chapter है हमारा थर्ड, केमिस्ट्री में एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स का chapter होता है थर्ड, और जिक्र हो जाता है अभी। तो एटम और मॉलिक्यूल क्या होते हैं वो हम बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ेंगे थर्ड chapter में, बिल्कुल आसान से हम उन्हें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन करेंगे थर्ड chapter में।
फिलहाल के लिए अगर आपको कुछ समझना है तो मैं बताऊं, बहुत तरह के क्या एटम्स होते हैं, ठीक है, अलग-अलग एलिमेंट है, अब उनके अलग-अलग एटम्स होता है। अगर मैं एटम कहूँ, एटम होता क्या है, तो एटम एक स्मॉलेस्ट यूनिट पॉसिबल है। किसी भी, किसी भी चीज़ की जो स्मॉलेस्ट यूनिट पॉसिबल है वो होता है उसका एक एटम, ठीक है भाई। अब एटम ना, हर एक एलिमेंट का एटम दूसरे एलिमेंट के एटम से डिफरेंट होता है। मान लो गोल्ड आपके एक एलिमेंट है आपके पास गोल्ड, और एक एलिमेंट है आपके पास सिल्वर, तो सिल्वर का एक एटम गोल्ड के एक एटम से बिल्कुल डिफरेंस होगा, बिल्कुल डिफरेंट होगा, लेकिन गोल्ड का एक एटम गोल्ड के दूसरे एटम के बिल्कुल समान होगा, ठीक है। गोल्ड का एक, एक एटम दूसरे गोल्ड के एटम के बिल्कुल एक जैसा होगा। अब ये तो बात हुई एटम की। मॉलिक्यूल होता है, मॉलिक्यूल हो जाता है, मॉलिक्यूल होगा भाई जब एक गोल्ड का एटम या तो अपने साथ ही जुड़ जाए, एक गोल्ड का एटम या तो एक गोल्ड के एटम से जुड़ जाए, एक गोल्ड का एटम एक गोल्ड के एटम के साथ जुड़ जाए, या फिर एक गोल्ड का एटम किसी और चीज़ के साथ जुड़ जाए, मान लो एक सिल्वर के साथ जुड़ जाए, दो सिल्वर के साथ जुड़ जाए, वो होता है मॉलिक्यूल। जब एटम जो है वो कंबाइन कर जाए, मॉलिक्यूल होता है कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स। मॉलिक्यूल क्या होता है? Combination of atoms. अब एटम जो है वो दो तरीके से कंबाइन कर सकते हैं। हो सकता है दो सिमिलर तरह के एटम्स जुड़ जाएं, भाई गोल्ड का एटम गोल्ड के साथ ही जुड़ जाए, गोल्ड का एटम गोल्ड के साथ ही जुड़ जाए। हो सकता है गोल्ड का एटम गोल्ड के साथ ना जुड़े, गोल्ड का एटम सिल्वर के साथ जुड़ जाए, गोल्ड का एटम किसी भी साथ जुड़ जाए। गोल्ड का एटम छोड़ो, मान लो मैं कहूँ आयरन का एटम किसी आयरन का एटम एटम किसी और चीज़ के साथ जुड़ जाए, सिल्वर के साथ जुड़ जाए, सल्फर के साथ जुड़ जाए, है ना, कार्बन के साथ जुड़ जाए, ये है हमारा मॉलिक्यूल, ठीक है। एक एटम का दूसरे एटम के साथ जुड़ना मॉलिक्यूल कहलाता है, ठीक है। तो एटम समझ में आ गया, एक सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट किसी भी चीज़ की पॉसिबल है। तो हाइड्रोजन की सबसे स्मॉलेस्ट जो यूनिट होगी वो होगी एक उसका एटम, ठीक है, एटम उसका सबसे छोटा स्मॉलेस्ट यूनिट होगी। अब पानी तो दो चीज़ों से मिलके बना है, देखो हाइड्रोजन से मिलके बना है सब प्लस ऑक्सीजन से मिलके बना है। तो हाइड्रोजन का एक हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम आके जुड़े हैं तभी जाके एक मॉलिक्यूल बना है, और जो पानी है हमारा वो पानी के मॉलिक्यूल से मिलके बना है, ठीक है। बेफिक्र रहो, नहीं क्लियर हुआ और डिटेल में पढ़ेंगे इस चैप्टर के बारे में, एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स के बारे में, ठीक है। अगर मैं इस चैप्टर को अब लेके बैठ जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी जो मैं नहीं चाहता। अब pure subsctance भी हमारे दो तरीके के हो सकते हैं, pure subsctance भी हमारे दो तरीके से हो सकते हैं। देखो हमने पढ़ा हमारा एटम दो तरीके से एग्जिस्ट करता है, या तो वो pure होगा या वो impure होगा, यानी कि वो mixture होगा। Mixture भैया ये mixture क्या है, mixture भी पढ़ाऊंगा, बेफिक्र रहो। Impure होगा ये समझ लो फिलहाल के लिए, ठीक है। या तो कोई चीज़ pure होगी या वो mixture होगी, ठीक है। अब pure भी हमारा दो चीज़ों में बटा हुआ है, एक है एलिमेंट और दूसरा है कंपाउंड, एक है एलिमेंट दूसरा है कंपाउंड, ठीक है। Pure substance क्या क्या हो सकते हैं, या तो वो elements हो सकते हैं या वो compounds हो सकते हैं, एलिमेंट हो सकते हैं या कंपाउंड हो सकते हैं, ठीक है। All the elements and compounds are substance, are pure substance because they contain only one kind of particle. कोई भी एलिमेंट या कोई भी कंपाउंड जो है वो pure substance इसलिए होते हैं क्योंकि उनमें केवल एक तरीके के पार्टिकल्स होते हैं, या तो एटम होंगे या मॉलिक्यूल होंगे। मैंने अभी अभी आपको एटम और मॉलिक्यूल के बारे में काफ़ी कुछ बता दिया, ठीक है। तो जो elements हो सकते हैं, एलिमेंट जो हैं वो pure इसलिए हैं क्योंकि उनके पास उन वो, वो क्या कैसे मिलके बने हैं, वो केवल और केवल एटम से मिलके बने हैं। compounds है वो pure इसलिए है क्योंकि वो केवल और केवल एक तरह के मॉलिक्यूल से मिलके बने हैं। और परेशान मत हो, elements और मॉलिक्यूल्स डिटेल में पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। आज का ये जो लेक्चर है वो केवल और केवल इंट्रो है, ठीक है। और impure substance, impure substance क्या होता है, सबसे पहले मैं बताऊं, impure substance को हम mixture भी बुलाते हैं। impure substance को हम mixture भी बुलाते हैं। भैया mixture क्यों बुलाते हैं? मान लो मैं कहूं एक pure substance को अगर मैं दूसरे pure substance के साथ मिला दूं तो क्या वो अब भी pure है? नहीं ना, अब वो impure हो गया ना, अब वो impure हो गया ना। फिर से वही एग्जांपल, अगर मैं गोल्ड को सिल्वर के साथ मिला दूं तो क्या अब यहाँ पे केवल केवल गोल्ड रहा? नहीं ना, गोल्ड प्लस सिल्वर, तो अब ये क्या चीज़ होगी, ये impure हो गया। ये क्या हो गया, अब impure substance हो गया हमारा, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, impure substance. तो जो mixture होता है, mixture क्या होता है, mixture is a one which contain two or more different kind of particles, atom और मॉलिक्यूल, ठीक है। Pure substance था, pure substance था वो जिसमें केवल एक तरीके के पार्टिकल्स होते हैं। Pure substance are those which contain only one kind of particles. Pure substance are those which contain only one kind of particles. और impure substance या फिर mixture, impure substance are those which contain more than one type of particles, है ना, which contain more than one kind of particles. देखो देखो pure substance is one which is made up of only one kind of particle. Pure substance वो है जो केवल एक तरीके के पार्टिकल से मिलके बना है, ठीक है। Impure substance वो है जो दो या दो से ज़्यादा तरीके के पार्टिकल से मिलके बना है, और वो पार्टिकल्स क्या हो सकते हैं, हमारे एटम्स या मॉलिक्यूल हो सकते हैं, ठीक है। अब mixture, अब mixture क्या होता है वो सुन लो। Mixture होता है टू और मोर pure substance का मिलना।
दो pure substance को आपस में घोल दो, मिला दो, वो क्या impure नहीं हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएंगे भाई। दो pure substance को आपस में मिला दो, वो impure हो जाएंगे, वो impure हो जाएंगे, ठीक है। अब all the mixtures are impure substance, all the mixture, कोई भी mixture है भाई, पानी में आपने चीनी डाल दी वो impure हो गया, क्योंकि आपने एच टू ओ वाटर में शुगर ऐड कर दी है, आपने पानी में शुगर ऐड कर दी, वो सॉल्ट, ये शुगर सॉल्यूशन था, सॉल्ट सॉल्यूशन, आपने पानी में शुगर ऐड कर दिया। मिल्क, ये भी आपका क्या है, impure substance. सी वाटर, पानी में नमक होता है उसमें। एयर, एयर भाई उसमें एक तरीके की गैस होती है, अलग-अलग तरीके की गैस होती है। आपने एयर का कंपोजिशन पढ़ा होगा ज्योग्राफी में कि 21% हमारे जो एयर में है जो है ऑक्सीजन है, 78% नाइट्रोजन है, है ना, 0.03% क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो जब इतनी सारी चीज़ें हैं तो क्या एयर हमारी pure है? नहीं है ना, pure नहीं है ना। ऐसे ही सॉफ्ट ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स में बहुत सारी गैसेस मिलाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, मिनरल्स, रॉक्स, है ना, एलपीजी जो होती है वो भी जो है pure नहीं होती है, ठीक है। So most of the matter around us exist as mixture. अब बहुत सारे देखो, एयर हमारे चारों तरफ है, कैसी है, impure है। हम पानी में चीनी घोल दे, अब हम कोई भी चीज़ बनाते हैं mixture के, के तो बनाते हैं, तो वो सब क्या हो जाता है, वो impure हो जाता है, है ना। जब भी आप दो चीज़ों को आपस में मिला दो, दो pure चीज़ों को आपस में मिला दो, तो वो क्या बन जाती है, impure बन जाती है। अब यहाँ पे मैंने एक अच्छा फ्लो चार्ट सा बना रखा है, ये समझ लो। ये है हमारा matter. हमारा matter दो टाइप्स में एग्जिस्ट करता है, ये हम पढ़ चुके हैं, ये हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये हमारा matter है जो दो तरीके के टाइप्स में एग्जिस्ट करता है, एक है हमारे pure substance, एक है हमारे mixture. Pure substance मैंने आपको बता दिए जो केवल और केवल एक चीज़ से मिलके बने हैं, जिनके पास कोई भी इम्प्योरिटीज़ नहीं है। Mixture क्या है, जो दो चीज़ों से, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों से मिलके बने हैं, जिनके पास इम्प्योरिटीज़ है, जो impure है वो क्या है हमारे mixture. अब हमारे pure substance भी दो तरीके के हो सकते हैं, जैसे हमने अभी अभी पढ़ा, pure substance या तो एलिमेंट होंगे या कंपाउंड होंगे, है ना। Pure substance क्या होंगे, या तो एलिमेंट होंगे या कंपाउंड होंगे, है ना। Can not be divided into simple substance made from elements chemical bonded together. अब यहाँ पे इन, इन लाइनों पे परेशान मत होना, ये सिर्फ मैंने लिखी है फ्लो चार्ट दिखाने के लिए, बाकी जब हम इन्हें डिटेल में पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो एलिमेंट हो सकते हैं, कंपाउंड हो सकते हैं। दूसरा, दूसरा हमारा mixture. देखो mixture भी अब दो तरीके के होते हैं, mixture भी दो तरीके के होते हैं, homogeneous mixture, heterogeneous mixture. Homogeneous mixture, heterogeneous mixture. अब ये होमोजीनियस mixture क्या होता है, हेट्रोजीनियस mixture क्या होता है, ये भी हम पढ़ने वाले हैं सब। अगर मैं आसान भाषा में बताऊं, होमोजीनियस होता है अगर मैं तो दो चीज़ों को मिला दूं, अगर मैं दो चीज़ों को मिला दूं तो आप ये ना बता सको कि ये, ये, ये है, ये, ये है। मान लो मैं पानी में चीनी को घोल दूं, मैं पानी में चीनी को घोल दूं तो जो हमारी चीनी है वो बिल्कुल पानी में घुल जाती है, हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ लिया। तो क्या आप अगर पानी को अपने हाथ में लो, मतलब थोड़ा सा पानी आप अपने हाथ में लो, तो आप बता सकते हो कि भाई ऊपर ऊपर तरफ तो पानी है, नीचे नीचे तरफ चीनी है, ऐसा नहीं बता सकते ना। तो ये क्या है, होमोजीनियस mixture, यानी कि जो चीज़ आपने दूसरी चीज़ में घोली है वो बिल्कुल प्योरली, वो पूरी पूरी तरीके से घुल गई है उस चीज़ में। पानी में नमक, ये भी तो इसका एग्जाम्पल है। कलर घोल दो पानी में, आप कोई भी प-, कलर डाल दो, जैसे हमने याद हो पोटेशियम परमैंगनेट डाला था पानी में, तो क्या आप बता सकते थे कि सिर्फ इस, इस जगह पोटेशियम परमैंगनेट है, ऊपर वाली तरफ पोटेशियम परमैंगनेट नहीं है? तो ये क्या है, होमोजीनियस। अगर आपका जो सॉल्यूशन है वो बिल्कुल अच्छे से घुल जाए किसी चीज़ में तो वो है होमोजीनियस। अब हेट्रोजीनियस का एक एग्जांपल मैं आपको दूँ तो पानी में रेत, पानी में मिट्टी डाल दो, भाई कुछ समय बाद होता क्या है, मिट्टी जो है वो चा-, सारी की सारी नीचे बैठ जाती है, सारी की सारी मिट्टी नीचे बैठ जाती है। और अगर आप चाहो तो ऊपर का पानी को निकाल भी सकते हो, नीचे सारी मिट्टी आपके पास बच जाएगी। तो आप क्या कहोगे, भाई हम जो है पानी और मिट्टी को अलग-अलग कर सकते हैं, हम जो है पानी और मिट्टी को अलग-अलग कर सकते हैं। तो ये कैसा mixture है, हेटेरोजीनियस mixture, ठीक है। अब जो भी हमारा matter है ना वो तीन, तीन केसेस में डिवाइड हो सकता है। हमारा matter जो है वो तीन केसेस में डिवाइड हो सकता है। या तो हमारा matter एलिमेंट होगा, या हमारा matter कंपाउंड होगा, या हमारा matter mixture होगा, ठीक है। Matter can be divided into three general cases. देखो यहीं से उठे हैं ये, इन्होंने क्या करा, pure substance ये ना लेके इन्होंने इसके ये ले लिए, एलिमेंट ले लिया, compounds ले लिया और ऊपर वाले का mixture ले लिया, एलिमेंट ले लिया, compounds एलिमेंट ले लिया, compounds ले लिया और इसका ये mixture ले लिया, ये रहा mixture. वरना था तो ये matter ही ना। तो क्लियर हो गया, कंफ्यूजन मत होना इसमें, है ना। और ये हमारा आज का लास्ट टॉपिक, ये है हमारा सम इंपॉर्टेंट terms. कुछ इंपॉर्टेंट terms है हमारी जो हमें समझनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे elements के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एलिमेंट के बारे में, और एलिमेंट के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो हमें ये तीन चीज़ें पता होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि elements भी हमारे फर्दर क्लासीफाई होंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट terms अगर मैं एलिमेंट के बारे में बताऊं तो वो है ये। पहली है हमारी malleability. पहली है हमारी malleability. Malleability क्या होती है? Malleability, ठीक है, malleability है the property which allows the metal. अब ये डायरेक्ट पूछ सकता है व्हाट इज malleability, तो लिख लेना अपने नोट्स में। The property which allows the metal to be hammered, the property which allows the metal to be hammered and converted into thin sheet without breaking is called malleability.
वो प्रॉपर्टी एक मेटल की, वो प्रॉपर्टी एक मेटल की जो उसे मार मार के, मार मार के पतला थिन शीट में कन्वर्ट करने की क्षमता देती है, वो होती है malleability. अगर आपने कभी गोल्ड देखा है तो आपने देखा होगा ज्वेलर्स क्या करते हैं, गोल्ड को, वो बहुत कम गोल्ड को मार मार के थिन लेयर में कन्वर्ट कर देते हैं, बहुत पतली लेयर में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर आपने नहीं देखा तो आप चाहो तो उसे यूट्यूब पे देख सकते हो। गोल्ड जो है वो मार मार के उसको बहुत पतला किया जा सकता है, इतना पतला किया जा सकता है कि आपको लगेगा ही नहीं कि वो बहुत पतला हो गया, आपको लगेगा एक पतला सा तार है। जैसे जितना पतला आपका कागज़ होता है ना, जितना पतला कागज़ होता है उस, उससे भी काफ़ी पतला आप गोल्ड को कर सकते हो मार मार के। देख पा रहे होगे, मतलब अगर आप बहुत सारा गोल्ड भी ले लो तो उसे मार मार के आप बहुत पतला कर सकते हो, बहुत पतला कर सकते हो विदाउट ब्रेकिंग। मतलब वो ना तो टूटेगा, वो टूटेगा नहीं गोल्ड विदाउट ब्रेकिंग, ठीक है, विदाउट ब्रेकिंग। वो क्या है, malleability. वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, malleability. क्लियर हुआ, malleability क्लियर हुआ। नेक्स्ट चलते हैं ductility. ductility, अब malleability और ductility काफ़ी जो है समान होती है, लोग सोचते हैं ये एक ही चीज़ है, मैं आपको अब बता दूं। The property which allows the metal to be drawn into thin wires is called ductility. किसी भी चीज़ को मार मार के, मार मार के, स्ट्रेच करके, खींच खींच के, खींच खींच के उसे वायर जैसा बना देना, वो होता है ductility, वो होता है ductility, ठीक है। तो मैं फिर से बता दूं, मेटल्स में इतनी क्षमता होती है कि आप उन्हें मार मार के, पतला कर करके, खींच खींच के, खींच खींच के वायर्स में कन्वर्ट कर देते हो। आप देखो, अगर आपने कभी घर पे वायर्स देखे होंगे, वायर्स की एक स्ट्रिप निकाल लो तो कॉपर का वायर आपको दिखेगा, सिल्वर का वायर है, तो वो उन मेटल्स के अंदर एक क्षमता होती है जिससे जो क्या है कि उन्हें खींच खींच के आप वायर्स जितना पतला बना सकते हो, वायर जितना थिन कर सकते हो, वायर जितना थिन कर सकते हो विदाउट ब्रेकिंग, ठीक है। तो malleability है मार मार के पतला करना, malleability है मार मार के उसको थिन शीट में कन्वर्ट करना। शीट जैसा आपने आपके पेपर की शीट होती है ना, वैसा बना देना, ठीक है, आपके पेपर की शीट होगी वैसा बना देना। अब शीट तो बहुत चौड़ी होती है ना, शीट तो बहुत चौड़ी होती है, और ductility है वायर बनाना, वायर तो बहुत पतला होता है, शीट होती है बहुत चौड़ी। तो ductility और malleability अलग-अलग प्रॉपर्टी है, ये आपको समझ में आ गई होगी। ductility है मेटल को मार मार के बहुत पतला तार बना देना, तार जैसा बना देना, ठीक है। और तीसरी प्रॉपर्टी है brittleness. अब brittleness क्या है ये पढ़ लो। The property due to The property due of breaking into pieces on hammering is called brittleness. किसी भी चीज़ का टूट जाना पीसेस में, है ना, वो प्रॉपर्टी जिससे कोई भी चीज़ टूट सकती है पीसेस में, वो कहलाता है brittleness. तो यार साफ साफ हो गया, पहली दो प्रॉपर्टी में था विदाउट ब्रेकिंग, इसमें आगे ब्रेकिंग है, तो brittleness क्या हुआ हमारा, opposite of malleability and ductility. तो brittleness क्या है, malleability और ductility का बिल्कुल अपोजिट है। brittleness क्या है, malleability और ductility का बिल्कुल अपोजिट है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, क्योंकि ये था सिर्फ हमारा एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर, ठीक है। अगले लेक्चर में हम elements के बारे में पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ elements के बारे में पढ़ेंगे। हमारे elements भी अलग-अलग तरीके के होते हैं, ठीक है, उन सब की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आ रही है, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना। कोई भी चीज़ हो कमेंट में मुझे बताओ, किसी भी चीज़ पे वीडियो चाहिए तो कमेंट में मुझे बताओ, कुछ भी हो कमेंट बॉक्स में भर दो, ठीक है। कोई सजेशन देने हो तो भी कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। लास्ट में सिर्फ इतना ही कहूँगा, keep calm, study well, all the very best for everything, bye bye, love you all.